Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 28। 2.2 cubic decimetre of brass is to be drawn into a cylinder wire 0.25 centimetre in diameter. Find the length of the wire. तो यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेते हैं let let the length of the wire be let the length of the wire be x centimetre. ठीक है, सेंटीमीटर में मान लेते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए brass जो मेटल है उस brass मेटल का जो वॉल्यूम है वो दे दिया है, ये पूरा वॉल्यूम है उस brass मेटल का। अब इसी को brass को खींच करके, ठीक है, ये डक्टाइल मेटल है एक तरह से, इसको खींच करके सिलेंडर बनाया जा रहा है, सिलेंडर वायर, और जिसका diameter दे दिया है यहाँ पर। ठीक है, तो हमने मान लिया length of the wire भी एक्स सेंटीमीटर, जो वायर बना है उसका एक्स सेंटीमीटर मान लिया लेंथ है, वही पूछा हमें है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं हमें वॉल्यूम ऑफ द brass. तो सिंस हम ये जानते हैं कि वॉल्यूम ऑफ brass, जो भी brass का वॉल्यूम होगा वह इक्वल होगा वॉल्यूम ऑफ cylinder wire. ठीक है, वायर जित वायर का जो वॉल्यूम होगा वही वॉल्यूम जो है brass मेटल का भी होगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो दे दिया है 2.2 cubic decimetre of brass, उस वॉल्यूम का यूज करेंगे। It implies, इसका मतलब ये हुआ कि हम लिख सकते हैं वॉल्यूम ऑफ brass कितना है 22.2 दिया है 2.2 डेसीमीटर क्यूब। cubic decimetre मतलब क्या होता है, डेसीमीटर क्यूब कर देंगे, is equal to volume of cylinder wire. तो सिलेंडर वायर का जो वॉल्यूम होगा क्या होगा, pi r square, pi r square h, ये होता है ना। एच मीन्स क्या हो गया, length of the wire. H मतलब यहाँ पर जो है लेंथ ऑफ द वायर का, लेंथ ऑफ द वायर का कॉन्सेप्ट के रूप में जो है यूज करेंगे। तो यहाँ पर पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं इसको, डेसीमीटर क्यूब में दिया हुआ है तो 2.2 को लिख लेते हैं 2.2, और यहाँ डेसीमीटर को लिख लेते हैं सेंटीमीटर में, तो ये हो जाएगा वन टेन सेंटीमीटर हो जाएगा। वन डेसीमीटर होता है टेन सेंटीमीटर, और टेन सेंटीमीटर का हम कर देंगे cube is equal to pi की वैल्यू यहाँ पर होती है twenty two by seven into radius निकालेंगे यहाँ से, तो diameter ऑफ वायर दे दिया है जीरो पॉइंट टू फाइव। ठीक है, since diameter is given here and it is d is equal zero point two five, zero point two five क्या centimetre, so radius is zero point two five upon two centimetre. ठीक है, यहाँ पर रेडियस का यूज करेंगे zero point two five अपान टू का whole square into x H जो क्या है, यहाँ पर मान लिया हमने length of the wire H है यहाँ पर तो वही यहाँ पर एक्स लिखेंगे एक्स सेंटीमीटर। सब कुछ हमने सेंटीमीटर में यहाँ पे बना लिया है तो यहाँ पर बन जाएगा क्या, ये हो जाएगा two point two multiplied by यहाँ पे हो जाएगा one thousand is equal to, यहाँ पे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं तो मिलेगा आपको twenty two by seven into ये हो जाएगा zero point two five multiplied by zero point two five whole upon four, two two four हो जाएगा इंटू एक्स। अब यहाँ पर इतना हो गया, अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं इधर तो मिल जाएगा आपको टू टू डेसिमल जो है दो प्लेस हट जाएगा, एक प्लेस हट जाएगा, जीरो बढ़ जाएगा दो, और इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी टू अपान, यहाँ पर कुछ कैंसिल आउट करते हैं ऊपर नीचे, देखिए यहाँ पर टू टू जा फोर, यहाँ हो जाएगा टू वन जा टू इलेवन, और, और ऊपर कुछ कट नहीं सकता तो ये मिल जाएगा eleven upon seven into zero point two five into zero point two five कितना होता है, सिक्स टू फाइव होगा तो zero point zero six two five आ जाएगा, ठीक है, whole upon two into x. तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये इलेवन से इलेवन जा इलेवन और इलेवन से ये कट जाएगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, टू हंड्रेड। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे यहाँ से, एक्स इक्वल टू हो जाएगा, देखिए एक्स बराबर निकालना है आपको तो जो एक्स से मल्टीप्लाई किया रहेगा डिनोमिनेटर में, मतलब डिवाइड किया रहेगा, उससे इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब कि 200 में मल्टीप्लाई हो जाएगा सेवन इंटू टू और डिवाइड हो जाएगा जो हम एक्स में मल्टीप्लाई किए रहेंगे, मतलब इस ये, ये जो है मल्टीप्लाई किया गया है एक्स में तो इसे डिवाइड हो जाएगा, मतलब zero point zero six two five हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर डेसिमल पहले हटाते हैं तो ये मिल जाएगा 200 मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर देखिए दो दो चार, मतलब कि वन के आगे फोर जीरोज वाले नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब टेन थाउजेंड से, इंटू सेवन इंटू टू तो रहेगा ही अपान, ये हो जाएगा अब सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पर हम कैंसिल आउट करते हैं तो ट्वेंटी फाइव से कराते हैं, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव जा six, six twenty five, twenty five से कराते हैं, ट्वेंटी फाइव एट जा, ट्वेंटी फाइव एट जा कितना होता है, टू हंड्रेड होता है, तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव हो जाए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से भी कटा लेते हैं, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, फोर हंड्रेड हो जाएगा ये, तो ये हो गया इतना। अब सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन फोर्टीन हो जाएगा और फोर्टीन में मल्टीप्लाई कर देंगे, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू से कितना आएगा, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट का एट, टू कैरी ओवर, फोर्टीन थ्री जा forty two, forty two and forty four, मतलब ये आ जाएगा टोटल फोर फोर एट और ये डबल जीरो, इतना क्या हो जाएगा सेंटीमीटर। तो इतना सेंटीमीटर मतलब लेंथ ऑफ द वायर होगा, लेकिन इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो four four eight double zero में डिवाइड कर देंगे वन हंड्रेड से, डबल जीरो कट गया यहाँ पर, मिल जाएगा आपको इतना मीटर, मतलब मिल जाएगा four hundred forty eight metre. This is the length of the wire. तो लिख देंगे hence the, the length of the wire, The length of the wire is equal to 448 meter. Okay, thank you so much for watching. Bye.